नमस्कार, मैं हूँ ज्योति। आपके अपने चैनल JYOTI KITCHEN में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप लोग सब कैसे हैं? आज फिर एक नई रेसिपी बनाते हैं। चलिए शुरू करते हैं बनाना।
आज हम बनाएँगे गुजरात का फेमस बिल्कुल डिफरेंट तरीके से इंस्टेंट Dhokla, सिर्फ एक चम्मच तेल से। इसमें प्रोटीन, आयरन, कई विटामिन से भरपूर होगा। इसमें न सूजी न बेसन का यूज़ किया है, फिर भी बहुत खाने में स्वादिष्ट और पौष्टिक होगा। इसे बनाना बिल्कुल आसान है। तो शुरू करते हैं पालक पनीर मूंग की दाल से बना मज़ेदार से नाश्ता। एक बार बनाएँगे तो हर बार इसी तरह बनाना चाहेंगे। इतना सॉफ्ट और स्पंजी बनेगा कि आप देखते ही बनाने पड़ेंगे। तो देर किस बात की, प्लीज़ वीडियो को पूरा देखिए, बनाइए, बताइए कैसा लगा। चलिए शुरू करते हैं हेल्दी टेस्टी प्रोटीन से भरपूर नाश्ता। ये मैंने मूंग की दाल ली है एक कप छिलके वाली और वन फोर्थ कप राइस लिया है चावल। आप मूंग की दाल छिलके वाली ले सकते हैं या खड़े मूंग ले सकते हैं, स्प्राउट वाले मूंग ले सकते हैं या धुली वाली मूंग की दाल पीली वाली ले सकते हैं। और राइस भी कौन सा भी ले सकते हैं, डेली वाला यूज़ वाला। इसको मैंने दोनों को अच्छी तरह भिगो दिया था पाँच छः घंटे के लिए। अब इसको अच्छी तरह ये भीग चुकी है, सॉफ्ट हो चुकी है। अब मिक्सी के जार में पानी निकाल देंगे और सूखा सा पीस लेंगे, इसे दरदरा सा पीसेंगे। इसमें मैंने लहसुन, अदरक और हरी मिर्च, ये आप अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं, जैसा आप चाहे उतना कम ज़्यादा कर सकते हैं। लहसुन नहीं खाते तो स्किप भी कर सकते हैं। और थोड़ा सा पानी मिलाएँगे पीसने के लिए। दरदरा सा पेस्ट करेंगे। खाने में बहुत ही पौष्टिक होता है। एक बार बनाएँगे तो हर बार इसी तरह बनाना चाहेंगे। ये जब तक पिस रहा है जब तक दूसरी तैयारी कर लेते हैं फ्रेंड। इसके मोल्ड को थोड़ा सा ऑयल लगा देंगे जिससे Dhokla आसानी के साथ निकल जाए। तेल घी कुछ भी लगा ले थोड़ा सा। इसके सांचे को थोड़ा पनीर लिया है मैंने, ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे। थोड़ा पनीर डालेंगे तो बच्चों को बड़ों को बेहद पसंद आएगा। खाने में बहुत ही हेल्दी होगा, न्यूट्रिशन से भरपूर होगा। एक बार ज़रूर बनाकर देखें, बिल्कुल डिफरेंट तरीके से Dhokla बनाया है मूंग दाल और पनीर और पालक से। आयरन भरपूर मात्रा में पाया जाता है इसमें, इस ढोकले में। ये देखिए अच्छी तरह ये पिस चुका है। अब इसको निकाल लेंगे। अब इसमें कुछ और चीज़ें ऐड कर देंगे जिससे Dhokla बहुत ही बढ़िया स्वादिष्ट बनेगा।
ये थोड़ी मैंने ये चने की दाल ली है, भिगोई हुई। बीच बीच में आएगी तो खाने में बहुत ही टेस्टी लगेगा। चने की दाल बहुत बढ़िया लगेगी ढोकले में। ये थोड़ा हींग पाउडर मिला दिया है। आप चाहे तो थोड़ी हल्दी पाउडर भी मिला सकते हैं। वन फोर्थ कप मैंने दही मिल, मिलाया है। थोड़ा सा खट्टा सा दही है। ज़्यादा खट्टा भी न हो और ज़्यादा पुराना न हो, इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। नमक स्वाद अनुसार। दही से बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा फ्रेंड ढोकले में। अगर दही न हो तो आप नींबू का रस भी मिला सकते हैं। अब गर्मियों के दिन आ रहे हैं तो बिल्कुल कम तेल का नाश्ता बेहद पसंद आता है सभी को। और ये थोड़ा सा कटा हुआ मैंने पालक डाल दिया है। अभी इस वक्त पालक भी आ रहा है भरपूर मात्रा में। तो पालक भी डाल देंगे तो और भी ज़्यादा हेल्दी और टेस्टी बनेगा। आप चाहे तो पीसते समय भी पालक डाल सकते हैं। अच्छी तरह मिक्स करेंगे और ये इनो का पाउच मिला देंगे। इंस्टेंट Dhokla बना रहे इसलिए, नहीं तो आप इसे फर्मेंटेशन के लिए भी रख सकते तो वैसे भी बिना सोडा या बिना इनो के बन सकता है। एक्टिवेट करने के लिए इसमें थोड़ा सा पानी मिला देंगे। और भी आप इसमें चाहे तो कुछ और भी मसाले मिला सकते हैं, पर मैंने बिल्कुल सादा सिंपल तरीके से ये Dhokla बनाया मूंग की दाल का छिलके वाला। मैंने स्प्राउट वाली recipe भी डाली हुई है मूंग की, आप ज़रूर देखें मेरे चैनल पे। ये थोड़ी सी दाल डाल देंगे चने की जो मैंने बचाई हुई थी। बीच बीच में जो चने की दाल आएगी, ये बिल्कुल नया, बिल्कुल यूनिक सा तरीका बताया मैंने। ग्रेट किया हुआ पनीर डालेंगे। घर का बनाया हुआ पनीर है मेरा, मैं घर में ही बनाती हूँ पनीर। और पनीर का मैंने और भी recipe डाली हुई है मेरे चैनल पे देखिए। ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर छिड़क देंगे, जिससे देखने में लुक भी बढ़िया आएगा ढोकले का। थोड़ी चने की दाल डालेंगे। अब जो बचा हुआ बैटर था ये डाल देंगे। बीच में जो पनीर, चने की दाल और लाल मिर्च पाउडर, आप इसे जब पीसेस काटेंगे तो देखने में बहुत ही सुंदर लगेगा। एक बार मेरे तरीके से बनाकर देखें, आपको बेहद पसंद आएगा। पूरे परिवार को बहुत ही बढ़िया हेल्दी और टेस्टी खाने को मिलेगा और बिना तेल का बनेगा, बिल्कुल एक चम्मच तेल से। प्लीज़ अगर मेरी recipe ज़रा सी भी पसंद आती तो आप इसे लाइक करें, अधिक से अधिक दोस्तों रिश्तेदारों के साथ शेयर करें। नए तो सब्सक्राइब करना ना भूलें, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली recipe का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। सब ये फ्री में होता है, बिल्कुल चार्ज नहीं लगता है। ये देखिए मैंने थोड़ा चने की दाल डाल दी, ऊपर से थोड़ा सा मैंने लाल मिर्च पाउडर बुरक दिया है। इसे देखने में Dhokla बहुत ही सुंदर लगेगा। बच्चे बड़े सभी चाव से खाएँगे। ये पानी को मैंने अच्छी तरह गर्म करने के लिए रख दिया था, उबलने के लिए। पानी को अच्छे गर्म होने के बाद ही इस डब्बे को रखें आप ढोकले के।
अब इसे आठ, सात आठ मिनट के लिए अच्छी तरह पका लेंगे। बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी ढोकला बनेगा। खाने में तो इतना टेस्टी लगेगा कि आप हर बार बनाना चाहेंगे, बेसन और सूजी का ढोकला बनाना भूल जाएँगे। ये देखिए कितना सॉफ्ट बना है, मैं आपको बताऊँगी। अब इसे जब तक ये ठंडा हो रहा है, जब तक छोक की तैयारी कर लेंगे इसके ऊपर से। थोड़ा सा तेल डालेंगे, एक चम्मच ही तेल डाला है मैंने, जितना बताया था उतना ही डाला है मैंने। अब इसमें राई, खड़ी लाल मिर्च, मोटी वाली करी पत्ता, घर का लगा हुआ हींग, ये सब डाल देंगे। और सफ़ेद वाले तिल हो तो ज़रूर डालें, उससे देखने में लुक बढ़िया आएगा। ये तो ताज़ा ताज़ा फ्रेश वाला मैंने कड़ी पत्ता डाला है। कड़ी पत्ता तो ढोकला की बिल्कुल जान होती है, बहुत ही बढ़िया लगता है। कड़ी पत्ता ज़रूर खाना चाहिए। ये सफ़ेद वाले तिल डाल दिए मैंने, अगर हो तो ज़रूर डालें। गैस को ऑफ कर देंगे। ये देखिए कितनी बढ़िया छोक लगी है ऊपर से। खड़ी लाल मिर्चें मोटी वाली डाल दे। खट्टा मीठा बिल्कुल फ्रेश सा ताज़ा सा ढोकला बनेगा। अब देखिए मैं आपको बताती हूँ उल्टा करके कितने आसानी के साथ निकल रहा है। थोड़ा ठंडा होने के बाद निकालेंगे तो आसानी के साथ निकल जाता है। थोड़ा सा अपन ने ऑयल भी लगा लिया था डब्बे को, हम्म, जिससे ये आसानी के साथ निकल रहा है। इसमें सभी विटामिन भरपूर मात्रा में है ढोकले में। एक बार मूंग दाल और चने से बनाकर देखें, देखिए कितना बढ़िया लुक आ रहा है। ऊपर से छोंक लगा देंगे तो और भी बढ़िया लगेगा। आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको मेरी रेसिपी कैसे लगती है ज़रूर बताएँ। प्लीज़ वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। इसी तरह अपना सहयोग और प्यार बनाए रखें जिससे मैं आगे बढ़ सकूं। और आप कौन सी रेसिपी देखना चाहते हैं मेरे चैनल पे वो ज़रूर देखें। और भी रेसिपी मैंने डाली हुई है, JYOTI KITCHEN को एक बार सब्सक्राइब कर लें और आपको हर रेसिपी मेरे चैनल पे दिखती रहेगी। ये देखिए मैंने छोंक अच्छी तरह डाल दिए हैं। अब ऊपर से थोड़ा सा पनीर ट्विंकल कर देंगे। पनीर बच्चों को बड़ों को बहुत पसंद आएगा और प्रोटीन से भरपूर होता है। ऊपर से आप चाहे तो ऐसा ऊपर से फैला दें, पर मैंने थोड़ा सा इस तरह गार्निशिंग की है पनीर की। बहुत बढ़िया लगता है, ताज़ा ताज़ा फ्रेश पनीर बना हुआ है घर का। ऊपर से थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर भुरक देंगे पनीर के ऊपर। कैसी लगी रेसिपी ज़रूर बताएँ कमेंट बॉक्स में, और बनाएँ और बताएँ आपको मूंग की दाल और पनीर पालक का ढोकला कैसे लगा।
आपको हेल्दी टेस्टी recipe और नई नई recipe आपको बताना मेरा उद्देश्य होता है। मेरा प्रयास आपको कैसा लगता है घर की रखी चीज़ों से recipe बनाने का, आप मुझे ज़रूर बताएँ। अब मैं आपको कट करके भी बताती हूँ कितना सॉफ्ट बना है, बिल्कुल सॉफ्ट और स्पंजी। सिर्फ एक चम्मच तेल से ढेर सारा नाश्ता बन जाता है। आप बच्चों को लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं अगर वो पसंद करते हैं। बच्चों के हिसाब से ही बनाया है, बिल्कुल पनीर वगैरह डाल के। ये देखिए कितना सॉफ्ट और स्पंजी बना है ये। जितना देखने में सुंदर है, खाने में कहीं ज़्यादा स्वादिष्ट है। तो आप कब बना रहे मुझे ज़रूर बताएं कमेंट बॉक्स में। और भी recipe और टिप्स मेरे चैनल पे आप देखें। ये देखिए कितना बढ़िया बनता है। एक छोटा सा लाइक तो ज़रूर बनता है फ्रेंड। आपका एक लाइक बहुत ही हमारे लिए मायने रखता है। तो फ्रेंड ज़रूर देखें मेरी JYOTI KITCHEN की recipe. Thank you for watching.